हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं SANGEETA स्वागत करती हूं। इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं और आप लोगों का सपोर्ट इस प्रकार से मेरे साथ बना रहे, इसके लिए बहुत ही ज़्यादा आप लोग को thank you. अभी जो हमारे क्लासेस चल रहे हैं उसमें हम लोग jharkhand_lady supervisor का syllabus को कंप्लीट कर रहे हैं। यूट्यूब में तो क्लासेस आ ही रही हैं, साथ ही साथ इसका Paid Group भी चल रहा है। तो जो भी स्टूडेंट्स Paid Group से ज्वाइन होना चाहते हैं, Paid Group में आपको फैसिलिटी मिलेंगी कि इसमें आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे, 2000 प्लस क्वेश्चन तो अभी दे ही दिया गया है। और साथ ही साथ जैसे जैसे ही हम लोग का syllabus complete हो जाएगा, Unit वाइज हम लोग एमसीक्यू को भी कवर करेंगे, SOCIOLOGY के एक्स्ट्रा मटेरियल मिल रहे हैं। और वैसे स्टूडेंट्स जो झारखंड के अपकमिंग SOCIOLOGY की वैकेंसीज़ हैं, क्योंकि देखिए सामने इलेक्शन आने वाला है, तो ये एक ऐसा टाइम है जिसमें आपको नई नई वैकेंसी देखने को मिलेंगी जो अब तक आप लोगों ने नहीं देखी होगी। उसमें से देखिए आपको सीडीपीओ का एक देखने को मिलेगा और एक झारखंड में पीजीटी लेवल का भी SOCIOLOGY का वैकेंसी आने वाली है, क्योंकि जो कि अभी तक नहीं निकली है। तो वैसे स्टूडेंट्स जो सिर्फ ग्रेजुएट हैं, जिन्होंने कोई भी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन नहीं किया है, जैसे बीएड हो गया, टेट हो गया, तो उन लोगों के लिए सीडीपीओ भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। वो ऑफिसर लेवल के एग्जाम आपका होगा। तो वैसे स्टूडेंट जो इसका तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए syllabus जो है वो बहुत ही ज़्यादा वास्ट है, बहुत वास्ट मतलब बहुत वास्ट है, क्योंकि जो jharkhand_lady supervisor का है इसमें ही आपको 23 यूनिट्स पढ़ने को बोले हैं, तो वो तो JSSC एग्जाम लेगा सीडीपीओ में, तो उसका syllabus और भी वास्ट होने वाला है। लेकिन अगर हम लोग अभी से इसका प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं तो syllabus हम लोग के लिए थोड़ा ईजी हो जाएगा। तो वैसे स्टूडेंट जो सीडीपीओ के एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो अभी से जुड़ जाइए। तो इसके लिए मैं एक अलग से Paid Group बना रही हूँ, जहाँ पे आपको हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, SOCIOLOGY के हम लोग प्रैक्टिस सेशन करेंगे, क्योंकि सीडीपीओ में आपको क्वेश्चन आंसर लिखना भी होगा, क्योंकि ये सब्जेक्टिव भी होगा, ऑब्जेक्टिव तो रहेगा ही, साथ ही साथ सब्जेक्टिव भी रहेगा, तो इसलिए हम लोग को क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हम लोग को रखना पड़ेगा। तो वैसे स्टूडेंट जो सीडीपीओ का SOCIOLOGY के बैच के साथ जुड़ना चाहते हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, तो मैं एक अलग Paid Group स्टार्ट कर दूंगी और अभी से ही उसके क्लासेस हम लोग स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि ये वैकेंसी हमारी है, बहुत अवेटेड वैकेंसी है जो कि जल्दी आने वाली है। और साथ ही साथ फिर हम लोग बाद में पीजीटी का भी स्टार्ट करेंगे। तो चलिए आज के सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज का जो सेशन है इसमें हम लोग SOCIOLOGY के MISLLENIOUS QUESTIONS को देखेंगे। ये एक मिसलेनियस सेशन चलाने का मेरा मकसद यही है कि इससे हम लोग को पता चलेगा कि SOCIOLOGY में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज का जो हमारा MISLLENIOUS QUESTION है वो पहला क्वेश्चन है।
कि अधिकारी तंत्र विमुक्तिकरण यानी डिब्यूरोक्रेटाइजेशन की अवधारणा किनके द्वारा दी गई थी? मैक्स वेबर, लॉस्की, वेंडेक्स या आइजेनटॉड। यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आइजेनटॉड। देखिए समाजशास्त्र में जितने भी थिंकर्स हैं आपको प्राय आपको इंग्लिश में ही मतलब पाश्चात्य समाजशास्त्री ही आएंगे, तो उनका नाम याद करना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो अधिकारी तंत्र विमुक्तिकरण शब्द का प्रयोग सबसे पहले एस एन आइजेनटॉड ने इजराइल नौकरशाही के अध्ययन में किया, जिसमें लोक कर्मचारियों की प्रवृत्ति एवं मुवक्किल के प्रति उनके साथ व्यक्तिगत संबंध और विकास को अधिक प्रभावित करने के लिए नित्य अनुपस्थिति का वर्णन किया गया, जो नौकरशाही आदर्श के अव्यक्तिक और विशिष्ट प्रकार्यात्मक संपर्क के विपरीत होते हैं। ठीक है, इन्होंने नौकरशाही के इसके विरुद्ध में स्टार्ट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी संगठन की औपचारिक संरचना में निहित होती है। ठीक है, कोई भी संगठन है उसका जो औपचारिक जो संरचना होती है उसमें क्या रहता है, व्यक्तिगत भूमिकाएं होती हैं कि सत्ता का प्रत्यायोज प्रत्यायोजन होता है, गुट होता है या व्यक्तिगत हित होती है। तो किसी भी संगठन की औपचारिक संरचना में सत्ता का अभिप्राय उस वैधानिक अधिकार से है जिसके तहत कोई भी उच्च अधिकारी अपने अधीनस्थों को आवश्यक निर्देश दे सकता है। प्रत्यायोजन का तात्पर्य होता है सत्ता का हस्तांतरण से। ठीक है, प्रत्यायोजन मतलब सत्ता के हस्तांतरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सशक्त कार्यदल में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं है? ठीक है, राजस्थान, पंजाब, छत्तीसगढ़ या उत्तर प्रदेश। जो सशक्त कार्य दल है इसमें मेनली आठ राज्य सम्मिलित हैं, लेकिन पंजाब जो है वो सम्मिलित नहीं है। जो इस प्रकार है, जो आठ राज्य हैं वो है बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, उड़ीसा एवं राजस्थान। तो देखिए झारखंड से रिलेटेड क्वेश्चन है तो ये क्वेश्चन आपका आ सकता है। पंजाब इस कार्यदल में सम्मिलित नहीं है। क्षेत्र विशिष्ट कार्यक्रम जो इस एरिया स्पेसिफिक प्रोग्राम्स होते हैं उसकी तैयार तैयारी करने के लिए सरकार द्वारा सशक्त कार्यदल का गठन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आगमन एवं निगमन तर्क क्या होता है? तो आगमन एवं जो निगमन तर्क होता है वो ज्ञान प्राप्त करने की एक पद्धति होती है, एक प्रोसेस होता है, ठीक है, एक थ्योरी होती है। आगमन तर्क प्रणाली तर्क का उपयोग कर हम ज्ञान प्राप्त करते हैं। क्या करते हैं? ज्ञान प्राप्त करने की एक प्रविधि होती है। ये प्रणाली उपयोग कर हम ज्ञान प्राप्त करने की एक ऐसी प्रणाली होती है जिसमें व्यक्ति विशेष विविध विशिष्ट उदाहरणों अथवा अनुभव के सामान्यीकरण द्वारा वांछित ज्ञानार्जन करने का प्रयत्न करता है। ठीक है, विशिष्ट उदाहरणों से अपने अनुभव से ज्ञान अर्जन करना चाहता है। और निगमन तर्क प्रणाली ज्ञान अर्जन हेतु प्रयुक्त ऐसी प्रणाली है जिसमें व्यक्ति विशेष को सामान्य से विशेष की ओर चलना होता है।
यह सामान्य के तथ्य का सिद्धांत को अपनाता है, फिर उसकी सत्यता पर विशेष उदाहरणों को प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यक्ति की विचार शक्ति लुप्त प्राय हो जाती है, कहाँ हो जाती है? शक्ति लुप्त प्राय कहाँ हो जाती है? व्यक्ति का जो विचार होता है वो प्राय कहाँ हो जाता है? भीड़ में शक्ति लुप्त हो जाती है। क्यों बोला जा रहा है कि भीड़ क्या ये क्षणिक खंड के लिए होता है, या मतलब पहले से कोई उसके बारे में कोई प्री प्लान्ड नहीं रहता है। तो भीड़ के व्यवहार की निम्न विशेषताएं होती हैं। भीड़ जो होता है शारीरिक सानिध्य, भीड़ के लिए शारीरिक सानिध्य यानी फिजिकल नियरनेस होना आवश्यक होता है। यदि लोग निकट खड़े ना हो तो भीड़ ही नहीं बनेगा। मनोवैज्ञानिक एकता, इसका अर्थ हुआ कि भाव, विचार तथा इच्छा आदि के समानता होने से है। अस्थायीपन, किसी संवेग के कारण लोग भीड़ के रूप में जमा होते हैं, संवेग के समाप्त होने पर भीड़ भी समाप्त हो जाता है। संवेगशीलता यानी इमोशनलिटी, जब कोई घटना घटित होती है तो उस घटना को किसी न किसी संवेग के संबंध अवश्य रहता है। घटना घटते ही लोग एक स्थान पर जमा होकर उसी संवेग के वशीभूत हो जाते हैं जिसकी घटना से संबंध होता है, और उनकी तर्क शक्ति लुप्त हो जाती है। इसी कारण सभी संवेगशील बन जाते हैं। अंतिम निर्णय यानी फाइनल डिसीजन, तर्क शक्ति के अभाव में तथा संवेग का साम्य होने पर लोग जो मन में आता है वही कर बैठते हैं, चाहे उसका परिणाम अच्छा हो या बुरा हो। बुद्धि का निम्न स्तर, तर्क शक्ति के अभाव में और भाववेश के कारण भीड़ के लोगों का बुद्धि स्तर बहुत नीचे चला जाता है। निम्नांकित में कौन समालोचक सिद्धांतवादी है? यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो थियोडोर जो एडोर्नो है वो एक जर्मन समाजशास्त्री हैं और वो सिद्धांतवादी आएंगे। तो वो एक क्या है, जर्मन समाजशास्त्री है, तो उनको तत्व संगीत शास्त्री भी थे। वो समालोचक सिद्धांतवादी यानी क्रिटिकल थ्योरिस्ट थे। वो अपने क्रिटिकल थ्योरी ऑफ सोसाइटी के लिए जाने जाते थे। समालोचनात्मक सिद्धांत यानी क्रिटिकल थ्योरी सामाजिक विज्ञान और मानविकी से प्राप्त अमल में लाकर समाज में संस्कृति को प्रतिबिंबित करने की वे आलोचना करते थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेविड मेंडलबाम ने अपना अध्ययन किस क्षेत्र में किया था? ठीक है, कौन है डेविड मेंडलबाम? वो एक अमेरिकी समाज वैज्ञानिक थे। उन्होंने भारत में क्षेत्र क्या किया था यानी फील्ड रिसर्च किया था। तो वह कहाँ पे किए थे? वे नीलगिरी में किए थे। उनका जो अध्ययन का क्षेत्र था कि वो कहाँ पे था, जब उन्होंने फील्ड रिसर्च किया तो वो दक्षिण भारत का नीलगिरी का क्षेत्र था। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार आपको सुनने में भी मिला होगा कि सबल्टर्न पर्सपेक्टिव, ठीक है, सबल्टर्न संप्रत्यय, हिंदी में शब्द कठिन है, सबल्टर्न पर्सपेक्टिव याद रखिएगा तो वो इजी हो जाएगा। तो ये इसके किसने बताया था? ये ग्राम्स्की जी ने बताया था, सबल्टर्न पर्सपेक्टिव एंटोनियो ग्राम्स्की जी ने। उनका आधिपत्य से तात्पर्य एक ऐसे सांस्कृतिक नेतृत्व से है।
जो शासक वर्ग से होता है। उनका मत है कि आधुनिक बुजुर्गा समाज की दृढ़ता का प्रमुख स्रोत यह शासक वर्गीय सांस्कृतिक नेतृत्व ही होता है, जो जन समुदाय पर अपना मूल्य प्रणाली की छाप अंकित कर देता है। कौन? सबल्टर्न पर्सपेक्टिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेविड हार्डीमैन संबंधित है। डेविड हार्डीमैन किससे संबंधित है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, सभ्यतावादी परिप्रेक्ष्य, मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य, उपाश्रित परिप्रेक्ष्य या संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य। तो डेविड हार्डीमैन आधुनिक भारत के एक इतिहासकार और उपाश्रित परिप्रेक्ष्य यानी सबल्टर्न पर्सपेक्टिव, उपाश्रित नहीं समझ में आएगा तो सबल्टर्न देख लीजिएगा, सबल्टर्न पर्सन से संबंधित है। ये उपाश्रित अध्ययन समूह सबल्टर्न स्टडी ग्रुप्स के संस्थापक सदस्य हैं। इनका जन्म पाकिस्तान के रावलपिंडी में तथा शिक्षा दीक्षा इंग्लैंड में हुई थी। इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं भारत छोड़ो आंदोलन में गुजरात 1980, गुजरात के राष्ट्रवादी कृषक खेड़ा जनपद, उसके बाद फिर the coming of Devi, Adivasi agitation in western India, peasant resistance in India 1858-1940, subaltern studies eight essay in honour of Ranjit Guha 94, feeding the Baniya peasant and usureers in western India 1996, Gandhiji in his time and ours, historians for the subordinate 2006 में, missionaries and their medicines, a Christian modernity for tribal India 2008 में। ये सबल्टर्न पर्सपेक्टिव्स के अंतर्गत आएंगे। नेक्स्ट है गुजरात की जनजातियों में देवी आंदोलन का अध्ययन किसने किया था? तो गुजरात की जो जनजातियां थी उसमें देवी आंदोलन का अध्ययन डेविड हार्डीमैन ने किया था। डेविड हार्डीमैन ने दक्षिण गुजरात में देवी आंदोलन का अध्ययन किया, जिसमें सबल्टर्न पर्सपेक्टिव्स को देखने की कोशिश की गई। उन्होंने दक्षिण गुजरात में 20वीं सदी की शुरुआत में स्थानीय जनता द्वारा किए गए जन आंदोलन को देखा और इसे देवी आंदोलन कहा गया। यह शांतिपूर्ण आंदोलन था जिसका नेतृत्व स्वयं आदिवासियों ने किया था। उन्होंने देखा कि आदिवासियों के बीच इस आंदोलन को समकालीन सरकार, समाचार पत्र, राष्ट्रवादियों और बाद में इतिहासकारों ने लगभग नज़रअंदाज कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शास्त्रीय तथा आधुनिक समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण के बीच मूलभूत अंतर निम्नलिखित में से दृष्टिगोचर होता है। तो शास्त्रीय तथा आधुनिक समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण के बीच मूलभूत जो अंतर है वो मध्यम विन्यास के सिद्धांतों का विकास है। मध्यम विन्यास के सिद्धांतों का विकास से मतलब हो गया कि जो मिडिल रेंज थ्योरी होती है, जैसे शास्त्रीय समाजशास्त्र के जो दृष्टिकोण होते हैं वो एक व्यापक सामाजिक ढांचा होता है, उसको केंद्र में रखकर आधुनिक समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण अपेक्षा के सूक्ष्म सामाजिक इकाइयों को केंद्रित किया जाता है।
केंद्रित किया जाता है। तो इसको हम लोग देखते हैं कि ये सामाजिक इकाइयों की एक इकाई होती है, केंद्रित करने की एक इकाई होती है। कौन? समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण की शास्त्रीय तथा आधुनिक समाजशास्त्रियों के दृष्टिकोण के बीच ये केंद्रित करने की क्या हो जाएगी? समष्टि से व्यष्टि सैद्धांतिक दृष्टिकोणों तक निशब्द स्थानांतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानवतावादी समाजशास्त्रियों के विचार में वे कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं जिनको सुस्पष्ट रूप से अध्ययन किया जाना चाहिए? तो वह विज्ञान जो पुनर् पुनरावृत्ति होने वाली घटनाओं के नियमों से शासित है। इस प्रकार से आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पे पूछा मानवतावादी समाजशास्त्रियों के विचारों में वे कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं जो सुस्पष्ट अध्ययन की जाना चाहिए? तो वे अनूठी ऐतिहासिक शक्तियाँ या क्रियाएँ जिन्होंने मानव अनुभव के क्रम को मुख्य रूप से निर्मित किया हो, उसका निर्माण किया हो। मानवतावादी समाजशास्त्रियों के विचार में वे अनूठी ऐतिहासिक शक्तियाँ या क्रियाएँ जिन्होंने मानव अनुभव के क्रम को मुख्य रूप से निर्मित किया है, इनको सुस्पष्ट रूप से अध्ययन किया जाना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्धांतवादियों का समीक्षात्मक संप्रदाय आर्थिक निश्चयवाद तथा सामाजिक जीवन के अन्य पहलुओं का असंतुलन किस प्रकार से ठीक करता है? सिद्धांतवादियों का समीक्षात्मक जो संप्रदाय है वह आर्थिक निश्चयवाद तथा सामाजिक जीवन को आर्थिक तथा सांस्कृतिक क्षेत्र पर केंद्रित करता है। सिद्धांतवादियों का समीक्षात्मक संप्रदाय आर्थिक निश्चयवाद तथा सामाजिक जीवन के अन्य पहलुओं के असंतुलन को आर्थिक तथा सांस्कृतिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करके ठीक करता है। शब्द जो होता है वह आर्थिक निश्चयवाद होता है। अमेरिकी इतिहास के शब्द लेखन में इतिहासकार चार्ल्स ए वियर्ड के साथ जुड़ा हुआ है। वे मार्क्सवादी नहीं थे, परंतु उन्होंने अपने कार्यों में एक तरफ जहाँ बैंकरों तथा व्यापारिक हितों के बीच लंबी अवधि तक राजनीतिक संघर्ष उन्होंने किया था। देखिए सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको इसलिए आप लोग जरूर इसे देखिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक नौकरशाहियों के विकास में कौन से कारक योगदान नहीं है? जो आधुनिक नौकरशाही है, ब्यूरोक्रेसी, ठीक है, नौकरशाही मतलब ब्यूरोक्रेसी में कौन सा कारक इसका महत्वपूर्ण योगदान नहीं देखता है? तो वस्तु विनिमय लेन देन की अर्थव्यवस्था का विकास, ये जो है कारण नहीं पूछा जा रहा है, ये चीज़ को हम लोग को ध्यान रखना होगा। तो आधुनिक नौकरशाहियों के विकास में मुद्रा पर आधारित अर्थव्यवस्था का विकास, प्रशासनिक कार्यों का विकास होता है तथा कानून के वैधानिक गारंटियों की तर्कपूर्ण व्याख्या का योगदान है। वस्तु विनिमय लेन देन की अर्थव्यवस्था का विकास आधुनिक नौकरशाहियों के विकास में इसका योगदान देता है।
यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग को मिलान करने के लिए दिया गया है। यहाँ पे आपके ऑप्शन दिए गए हैं जो कि आपको मिलान करने के लिए दिए गए हैं। जैसे आगमन ने क्या कहा है, मेकाइवर ने, गिलिन एवं गिलिन ने, रूटर एवं हार्ट ने। तो मेकाइवर ने कहा है कि समाज में व्यवहार के मान्यता प्राप्त या स्वीकृत तरीके, ये मेकाइवर ने कहा है। आगमन ने कहा है रिवाजों को निर्दिष्ट करने की एक समान अभिव्यक्ति। गिलिन एवं गिलिन ने कहा है दैनिक जीवन व्यवहार के ढांचे की समान। और यूटर ने कहा है, यूटर एवं हार्ट ने कहा है वर्ग के सदस्यों के क्रियाकलाप की समान साधारण आदतें। ये जो देखिए क्वेश्चन आप लोग को पढ़ने पर लगा होगा कि क्वेश्चंस हार्ड है, लेकिन ये क्वेश्चन जब तक आप इसको क्लियर नहीं कीजिएगा आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसी प्रकार से आप लोग मेरे चैनल के साथ बने रहिए, आपको SOCIOLOGY की प्रिपरेशन करवाई जाएंगी। और जो भी स्टूडेंट्स jharkhand_lady supervisor के Paid Group से जुड़ना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रही हूँ, कॉन्टैक्ट नंबर दे दे रही हूँ, ज़रूर आप लोग मुझसे एक बार कॉन्टैक्ट करें। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का thank you.